नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Hindustan 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। 2024 में लोकसभा का चुनाव होना है। इस समय हम kairana loksabha में मौजूद हैं। kairana loksabha में गठबंधन के टिकट को लेकर तरह तरह की चर्चाएं हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि टिकट choudhary pariwar को होगा, कुछ लोग कह रहे हैं कि हसन परिवार से iqra hasan को टिकट मिलेगा, कुछ लोग कह रहे हैं कि ameer alam या फिर nawazish alam को टिकट मिलने जा रहा है और कुछ लोग doctor yashveer singh का भी नाम ले रहे हैं। इस विषय पर ही आज हम बातचीत करेंगे और बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ kairana loksabha के गांव कमेड़ा निवासी हिमांशु चौधरी जी मौजूद हैं। हिमांशु जी, सबसे पहले तो Hindustan 24 पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं।
धन्यवाद विपिन जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत स्वागत।
मेरा आपसे सबसे पहला सवाल ये है कि आपकी ये जो विधानसभा है, gangoh विधानसभा, यहाँ से नाम चल रहा है कि choudhary pariwar का भी kairana loksabha से गठबंधन से टिकट हो सकता है, तो आपको लगता है कि यदि टिकट हो तो वो चुनाव जीत सकते हैं?
देखो, चुनाव जीतना ना जीतना है तो परमात्मा के अधीन है, लेकिन जहाँ तक हम कह सकते हैं कि टिकट भी होगा और चुनाव बड़े मजबूती के साथ लड़ा जाएगा और आने वाले टाइम भविष्य में गठबंधन का टाइम है और जो है यहाँ kairana loksabha से गठबंधन का प्रत्याशी बड़ी भारी मतों से जो है विजय होके जाएंगे।
कुछ लोग तो ये चर्चा करते हैं कि लोकसभा का चुनाव choudhary pariwar कहाँ जीत सकता है, विधानसभा का चुनाव भी कई बार ये लोग हार चुके हैं।
हर चुनाव का अपना एक पहलू होता है, ये तो कहने की बातें होती हैं। अभी gangoh विधानसभा के अंदर जो 2022 का चुनाव लड़ा, किन्होंने हमें 20,000 ही बताया, किन्होंने 10,000 बताया, वोट कितनी मिली? 94,000। किसी ने कहा कि ये हिंदू नहीं वोट देगा, मुसलमान वोट नहीं देगा, 90,000 वोट कैसे हो गई 94,000? तो ये सब कहने की बातें होते हैं। हर एक मुद्दा हर अलग अलग होता है। लोकसभा के चुनाव को अगर आप देखेंगे, लोकसभा में कितनी विधानसभाएं हैं? लोकसभा में आप चलोगे कैराना से शामली, थाना भवन, gangoh, नकुड़। अगर आप पांचों विधानसभा की हमारी हमारी पार्टी की आठ वोट, वोट जो है जोड़ लें आप, तो भी हम कई हज़ार वोटों से जीतते हैं। अगर वही पार्टी की वोट जो हमें मिली है सारी विधानसभाओं को जोड़ के, तो टोटल अगर वोट हमें मिल रही है तो जीत रहे हैं चुनाव, तो, तो उसमें कोई शंका वाली बात ही नहीं है।
आप तो बड़े आत्मविश्वास के साथ बोल रहे हैं, लेकिन कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि टिकट ही मिलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि दूसरी तरफ टिकट की ज़बरदस्त मांग iqra hasan कर रही हैं।
ये परिवार choudhary pariwar ऐसे नहीं कहा जाता, ये परिवार स्वर्गीय चौधरी यशपाल सिंह जी का परिवार है। और स्वर्गीय चौधरी यशपाल सिंह जी ने बात कही थी, जब वो अपने, जब भी अपना कहीं उनका उद्बोधन होता था तो एक बात कहते हैं कि choudhary pariwar कोई सीमित नहीं है कि चौधरी रुद्रसेन जी बेटे हैं, इंद्रसेन जी उनके बेटे हैं और आपस में जो भाई हैं सब वो परिवार नहीं है। उन्होंने इस gangoh विधानसभा को नहीं, पूरे जिले को, पूरी पश्चिमी उत्तर प्रदेश को अपना नेतृत्व देने का काम किया उत्तर प्रदेश के अंदर। और बड़े जब सांसद रहे तब भी तो उन्होंने अपने पूरे परिवार को choudhary pariwar बताया था, जो उनके साथ, जो उनके अनुयायी हैं, जो उनके साथ जुड़े हुए हैं। और ये कहना कि उनको टिकट नहीं होगा, टिकट तो 2017 के चुनाव में भी यही थी कि उनको टिकट नहीं मिला, टिकट हमारा हो रहा जी। 2022 जो उपचुनाव 19 का हुआ, टिकट तो हमारा है जी, इनका तो टिकट ही नहीं है, तब भी कहा था। आज 2022 का चुनाव गया है, बड़े बड़े यहाँ लोकदल के कार्यक्रम भी हुए, बड़ा आश्वस्त हुए कि हमारा चुनाव का टिकट जो है लोकदल के सिंबल पे चुनाव लड़ेंगे, तुरंत पार्टी चेंज कर गए आप लोग। तो कहाँ है आज अखिलेश यादव जी? अगर कहीं उनकी मीटिंग है लखनऊ के अंदर, अगर वो बैठे हैं और उनको पता लग जाए कि स्वर्गीय चौधरी यशपाल सिंह जी के सुपुत्र जो हैं चौधरी रुद्रसेन जी या चौधरी इंद्रसेन जी आए हुए हैं, तो भरी मीटिंग में ये कह देते हैं कि पहले चौधरी साहब को बुलाओ, उनसे बातें होंगी, उन्हीं के साथ बैठ के बातें होंगी। तो वो ये दायरा नहीं रखता। जिनके नाम आपने भी गिना है कि वो भी है लाइन में, वो भी लाइन में है। आपने यशवीर, doctor yashveer singh जी का नाम लिया, कहाँ है फील्ड में, कहीं दिखते हैं? अरे जो दिखता है वही बिकता है। पार्टी ये देखती है कि इसने चुनाव हारा, ये देखना महत्व नहीं है, वो देखते हैं कि फील्ड में कितना आदमी भाग रहा है। चुनाव, हर एक चुनाव का अलग अलग पहलू होता है। और अखिलेश यादव जी ने कहा है टिकट भी है और आप अपनी लोकसभा में तैयारी कीजिए, तभी तो बयान जारी हुआ कि कार्यकर्ता लोकसभा की तैयारी करें। क्यों हुआ है ऐसे? हो जाएगा कहीं? किसी ने भी मुझे बताओ, जितने टिकट की लाइन में है, किसी ने इतने ऐसे मतलब कि अपने दृढ़ता के साथ किसी ने कहा है कि आप चुनाव की तैयारी कीजिए? हिंदू मुस्लिम के नाम पे चुनाव नहीं होगा अब की बार, ध्यान रखना वो विपिन जी, चुनाव होगा तो बेरोजगारी के ऊपर होगा। जो वीरांगनाओं के ऊपर लाठियां बरसाई जा रही ना सरकार के अंदर, भले ही राज्य की सरकार हो चाहे केंद्र की सरकार हो, जिम्मेदार केंद्र की सरकार भी है, सुनवाई वहाँ भी नहीं हो रही है, सीधी बात है। तो जो चुनाव होगा अब की बार, जो शहीदों का मान सम्मान नहीं मिल रहा उसके प्रति, और दूसरी चीज़ है बेरोजगारी के प्रति, जो बेरोजगारी इतनी फैली हुई है, वो चुनाव बेरोजगारी के ऊपर होगा।
हिमांशु जी, आप तो कह रहे हैं कि जो दिखता है वो बिकता है। doctor yashveer singh के बारे में आप कह रहे हैं कि वो तो कहीं फील्ड में दिखाई नहीं देते। अगर दिखाई देने ही वाली बात है तो iqra hasan तो हर जगह, हर कार्यक्रम में, हर सुख दुख में दिखाई दे रही हैं। choudhary pariwar भी इतना दिखाई नहीं दे रहा।
ये स्वर्गीय चौधरी यशपाल सिंह जी के बेटे हैं, अगर वादा कर दिया कि चुनाव लड़ेंगे तो भाई साहब चुनाव लड़ा जाएगा और चुनाव गठबंधन से ही लड़ा जाएगा।
ध्यान रखना, अगर किसी के दिमाग में, चाहे वो पार्टी में है चाहे कोई भी व्यक्ति है, अगर किसी के दिमाग में चुनाव नहीं लड़ेंगे, गठबंधन के साथ पूरी मजबूती के साथ चुनाव लड़ने का काम होगा। और आप कह रहे हैं iqra hasan ने अभी बयान दिया, उन्होंने कहा मैं अपनों के बीच में आई हूँ दुख सुख में, चुनाव से इसको कोई मत तोले। तो ये कहना कि चुनाव से इसकी कोई बात नहीं है, मैं अपनों के बीच में आई हूँ, मेरे वालिद साहब यानी कि उनके पापा जो उनके फादर हैं वो आते हैं, उनके भैया आते हैं, उनके बीच में पीरियड ऐसा रहा कि वो जेल में थे तब iqra hasan आई, तो घूम रही हैं, वो अपनों से मिलने के लिए आई हुई हैं। और ये काम हमारे यहाँ भी है, तो हम तो आप कह रहे हैं कैराना लोकसभा, अरे अभी दो दिन पहले हम हरियाणा में थे, करनाल विधानसभा के अंदर जगाधरी में हम थे, अभी saharanpur में इतने कार्यक्रम, नकुड़ विधानसभा में, इसमें आपके देवबंद विधानसभा में कार्यक्रम होते हैं, जाते हैं सब जगह। अभी आपने देखा होगा स्वर्गीय चौधरीयशपालसिंह जी की जयंती में प्रोग्राम कराया गया था, तब पूरे जिले के अंदर से लोग थे और इतनी भीड़ थी, पंडाल के अंदर समाई नहीं। और रास्ते में हमने कई जगह देखा है, चाहे वो धलापड़ा चौंकी रही हो, ननौता चौंकी रही हो, लोगों ने रोकने का प्रयास किया है पुलिस वालों ने गाड़ियों को और उनकी ट्रैक्टर ट्रालियों को। उसके बाद भी भीड़ थी, किसके किस नेता के यहाँ होती है, कौन कर रहा है इतनी। तो ये जनता का इस परिवार के प्रति लगाव है, ये परिवार के प्रति लगाव स्वर्गीय चौधरीयशपालसिंह जी परम पूज्य नाना जी के साथ लगाव था, वही लगाव चौधरी रुद्र सैन जी हैं, choudhary indar sain जी हैं, सबको मिल रहा है। और ये इतने लंबे पीरियड में सत्ता में ना रहते हुए भी और आज जनता के बीच में है, तो ये जनता के प्रेम की ताकत ही है। और ये चुनाव जो लड़ा जाएगा लोकसभा का, जनता के प्रेम के दम पे लड़ा जाएगा, उनकी मजबूती के साथ कार्यकर्ता जितने साथी हैं सबकी साथ मिलकर जो है चुनाव लड़ा जाएगा, मजबूती के साथ लोकसभा का चुनाव लड़ा जाएगा।
जनता की सहानुभूति तो है, प्यार भी है, लेकिन समस्या ये है कि ये वोटों में तब्दील नहीं हो पाता। जब ये चुनाव लड़ते हैं तो वोट मिल नहीं पाता जितना हल्ला होता है।
देखो, अब तक 2022 के चुनाव तक हिंदू और मुसलमान का जो फंडा चला हुआ था भारतीय जनता पार्टी का, वो कहीं तक कारगर रहा। अब 2024 का जो चुनाव है, अब कारगर इसलिए नहीं होगा क्योंकि युवा और बुजुर्ग, गरीब, अति अति पिछड़ा पिछड़ा वर्ग जो दबे कुचले लोग हैं, हम भी हैं, जो मिडिल क्लास फैमिली के भी लोग हैं, वो सब जो दुखी हैं, महंगाई से दुखी हैं। और महंगाई के साथ साथ आप देख लेना, महंगाई के साथ साथ महंगाई से तो दुखी हैं ही, उसी के साथ साथ उनके लड़कों को, उनके बच्चों को रोजगार नहीं मिल रहा। जब रोजगार नहीं होगा, महंगाई बढ़ेगी तो आदमी तरस नहीं खाएगा और क्या करेगा, फिर तो वो हाहाकार मचाएगा ही। तो ये जो है अब की बार जो चोट लगेगी, साइलेंट तौर पे चोट लगेगी, हल्ला नहीं होगा अब की बार।
हल्ला तो iqra hasan के नाम का बहुत है और उनके साथ तो चौधरी munavvar hasan का बहुत बड़ा नाम जुड़ा हुआ है।
तो इसका मतलब आप स्वर्गीय चौधरीयशपालसिंह जी के नाम को कम मान रहे हैं?
अगर यही बात है, नाम की मुनव्वर का जुड़ा हुआ है, मैं मुनव्वर साहब की इज्जत करता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, नाहिद भाई की इज्जत करते हैं, इकरा बहन की इज्जत करते हैं, लेकिन जो आपने अभी अपना वाक्य कहा है तो साहब ये भी स्वर्गीय चौधरीयशपालसिंह का परिवार है, जिन्होंने अपनी राजनीति के अंदर कहीं अपने सिद्धांतों के साथ समझौता नहीं किया।
यहीं का kazi pariwar तो ये कहता है, एक नौजवान ये कहते हैं कि यदि लोकसभा का चुनाव choudhary pariwar का कोई सदस्य लड़ता है तो फिर वो लोकसभा का चुनाव जरूर लड़ेंगे।
देखो, इसमें आपके क्वेश्चन में ही जो आपने मुझे प्रश्न किया उसमें आपको अपना आंसर मिल गया। तो ये सीधी सीधी बात है, अगर choudhary pariwar चुनाव लड़ता है तो हम चुनाव लड़ेंगे, यानी कि हम सीधा सीधा चाहते हैं कि जनता के लिए नहीं लड़ रहे हम चुनाव, हम तो choudhary pariwar को हराने के लिए चुनाव लड़ेंगे और हमारा अपना निजी स्वार्थ है, जनता का कोई स्वार्थ नहीं है, जनता के साथ नहीं है। मतलब उन्हें जनता की जो भावनाएं हैं, आज जनता जो त्रस्त हो रही है वो उनका मायने नहीं रखता, उन्होंने अपनी गद्दी मायने रखती है। वो अगर चुनाव लड़ेंगे तो ये मानो कोई भी चुनाव लड़ लो, जहाँ लोकसभा के अंदर जनता जागरूक हो चुकी है। अभी 2022 के चुनाव में देख लो क्या हुआ, दिया था ना उन्होंने नारा कि हम भी चुनाव लड़ेंगे, लोकदल से दिया था नारा, गठबंधन से टिकट हमारा है तो लाइन में भी ना है, फिर तुरंत पलटी मार गए, बहुजन समाज में आ गए। अब बहुजन से चुनाव लड़ा, कहाँ है gangoh में कितने में सिमट गए। और अब देख लेना लोकसभा की तो बात भाई साहब विपिन भैया बहुत बड़ी है। अभी पहले नगर निगम से नगर पालिका से निमट लो, यहीं अपनी सत्ता कायम कर लो, तो बहुत ऊंची चीज़ है। लोकसभा तो बड़े स्टेप लगाने पड़ेंगे उसके लिए, आगे बढ़ना पड़ेगा। जो लड़का gangoh से बाहर, ये पूछ लेना कैराना के कितने गांव में एक आध, कैराना विधानसभा में एक आध गांव का नाम मुझे बता दे तो बता देना। यहीं gangoh की नगर में घूमता है, आसपास क्षेत्र में चला जाता है, या gangoh विधानसभा में घूमते हैं, इससे बाहर कहाँ घूमता है, कौन बुला रहा भाई।
नहीं, आप उनकी बात छोड़ दीजिए, उनके पिताजी हैं noman masood साहब हैं, imran masood साहब हैं, वो तो बड़े स्तर के नेता हैं।
हाँ, ये बात आपने जरूर कही है, गद्दावर नेता कहे जाने वाले हैं imran masood. इतने गद्दावर नेता हैं कि चुनाव था और उन्होंने कहा कि आज अगर देश के अंदर कोई वो है, देश के अंदर कोई विकल्प है तो कांग्रेस पार्टी है जो भारतीय जनता पार्टी को सफाया कर सकती है। उसके बाद आपका 2022 का चुनाव आया कि हम कहना चाहते हैं, मजबूती के साथ अपनी बात कहना चाहते हैं कि 2022 के चुनाव के अंदर कांग्रेस कहीं फ्रंट पे नहीं खेलेगी। अगर फ्रंट पे कोई खेल रहा है तो समाजवादी पार्टी खेल रही है। समाजवादी पार्टी प्रदेश के अंदर एकमात्र विकल्प है जो भारतीय जनता पार्टी को हरा सकता है। उसी के बाद आपका मूड चेंज होता है, सत्ता आई नहीं, तो अखिलेश जी तो उस चीज़ को देखेंगे ना कि मेरे साथ कौन खड़ा है 2012 से अब तक, कौन मेरे साथ कंधे से कंधे, मेरे पक्ष में कौन व्यक्ति खड़ा है जो मेरे हारने के बावजूद भी ये कहता है कि अखिलेश जी आप संघर्ष करो, चौधरी यशपाल सिंह जी का जो परिवार है वो आपके साथ है। हर बार ऐसा ही होता है। बारह के बाद सत्रह रहा हो, उपचुनाव रहा हो, बाईस रहा हो, कौन इतने भरोसे जताता है? उन्होंने विश्वास है ना, ये विश्वास है कि हाँ चौधरी साहब मेरे अपने हैं, यही विश्वास है। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं, उन्होंने तो कह दिया था विचार मत करना। अब ये कह रहे हैं कि अभी आप आ जाओ, नगर निगम का चुनाव अब है, मेयर के चुनाव उनकी पत्नी का हुआ है जिन्हें आप कह रहे हैं, तो अब उन्होंने क्या बयान दिया है कि प्रदेश के अंदर अगर कोई चुनाव लड़ने की बात है तो बहन जी भारत उसकी बहुजन समाज पार्टी फाइट में है और बहन जी के नेतृत्व में बड़ी मजबूती के साथ चुनाव लड़ेंगे। क्या चुनाव लड़ोगे भाई आप? आपने जब तक बीजेपी के विधायकों के कैंडिडेटों की लिस्ट जारी नहीं हुई, जब तक बहुजन समाजवादी पार्टी ने अपना निर्णय दिया ही नहीं कि कौन हमारे यहाँ चुनाव लड़ेगा, कहाँ समर्थन दे रहे हो आप? जहाँ भारतीय जनता पार्टी ने अपने अपने टिकट डिक्लेयर किए हैं, वहीं आपने टिकट डिक्लेयर किए हैं। आप जो तैयारी जहाँ कर रहा है उसको वहाँ छोड़ के दूसरी जगह आप चुनाव लड़ा रहे हैं। तो ये तो सीधा स्पष्ट दिखता है। अगर कोई ये बात कहता है कि choudhary pariwar चुनाव लड़ेगा तो हम भी चुनाव लड़ेंगे, तो मैं मानता हूँ ये उनका अपना निजी स्वार्थ है। और भैया चुनाव लड़के उन्होंने बाईस में देख लिया, हम हारे ही सही, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जनता का प्यार जो मिला है ना, बहुत बड़े स्तर पर मिला है, और वही हमारी ताकत है। चुनाव जीतना, पद आते जाएंगे जाते रहेंगे, लेकिन जो जनता के दिलों में जगह बना पाएगा, मैं समझता हूँ वही एक राजनेता, सच्चा राजनेता है।
चलिए, तो हिमांशु चौधरी कमेड़ा जी को आपने सुना। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।